नमस्कार दोस्तों, S N ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम आईटीआई फर्स्ट ईयर के इंजीनियरिंग ड्राइंग नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ऑनलाइन हो गया है, उसी के अकॉर्डिंग इस वीडियो में मैं ऑनलाइन में आने वाले क्वेश्चनों का डिस्कशन करने जा रहा हूँ। फर्स्ट ईयर के सभी स्टूडेंट के लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि ऑनलाइन में किस टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं, इसमें उन क्वेश्चनों को लेवल आप पता कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चन लिए गए हैं, ये क्वेश्चन आने वाले एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, तो कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा। इसमें से आपके सीबीटी इंजीनियरिंग ड्राइंग के पेपर में ज़रूर क्वेश्चन मिलेंगे। इससे पहले के मैं एक पार्ट को अपलोड किया हुआ हूं, यदि आप उसको नहीं देख पाए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल रखा है, वहां से उस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। पिछली वीडियो में मैंने टेन क्वेश्चन का डिस्कशन किया था, इस वीडियो में मैं इलेवन नंबर से क्वेश्चन का डिस्कशन करूंगा। इलेवन नंबर जो क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें कहा जा रहा है कि सेट स्क्वायर द्वारा ही स्क्वायर की मदद से डॉट डॉट डिग्री के गुणज में लाइनें खींची जा सकती हैं। सेट स्क्वायर सभी लोग आप जानते ही होंगे, आईटीआई के सभी स्टूडेंट सेट स्क्वायर का प्रयोग करते हैं। डिप्लोमा वाले उसी के जगह पे एमडी मिनी ड्राफ्टर का प्रयोग किया जाता है। तो set square complete engineering drawing जो आईटीआई वाले स्टूडेंट है सेट स्क्वायर से ही बनाते हैं, और वो सेट स्क्वायर दो सेट होता है, इसी दोनों की मदद से बनाए जाते हैं। तो सेट स्क्वायर के द्वारा हम जो एंगल का, अ, एंगल बनाते हैं तो वो पंद्रह डिग्री के एंगल में बनाया जाता है। पंद्रह डिग्री के गुणज में एंगल को बनाया जाता है। कहने का मतलब कि पंद्रह दूनी का तीस, साठ इस तरीके के बनाए जाएंगे। तो मिनिमम जो होगा पंद्रह डिग्री के गुणज में बनाए जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है पंद्रह, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है बारह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि ऑर्थोग्राफी प्रोजेक्शन कैसे होते हैं। अ, एकगामी यानी यानी वन डी होता है। वन डी यानी बी जो है द्विगामी यानी टू डी और सी जो दिया है त्रिगामी यानी थ्री डी में होता है। तो अर्थोग्राफी जो प्रोजेक्शन होता है वो टू गामी यानी द्विगामी होता है, टू डायमेंशन होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, द्विगामी। अगर यहीं पे पूछा रहता कि आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन कैसे होता है तो वो त्रिगामी होता है, याद रखिएगा आइसोमेट्रिक का पूछेगा तो। फिलहाल यहाँ अर्थोग्राफी का पूछा है तो बी हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है तेरह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि प्रोटेक्टर से कितनी शुद्धता से कोण मापे वो बनाए जा सकते हैं। प्रोटेक्टर के द्वारा हम कोण को बना सकते हैं, कोण को माप सकते हैं और किसी सेंटर को भी हम प्रोटेक्टर द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। और प्रोटेक्टर के द्वारा हम इसकी एक्यूरेसी जो होती है वो वन डिग्री होती है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। यहाँ पूछा था कितनी शुद्धता के कोण मापे जा सकते हैं प्रोटेक्टर के द्वारा, तो एक डिग्री के, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है कि प्रोटेक्टर से कौन सा कार्य किया जा सकता है, तो प्रोटेक्टर से अभी पिछले क्वेश्चन में हमने बताया कि कोण मापा जा सकता है, कोण बनाया जा सकता है और वृत्त को विभाजित करके सेंटर भी ज्ञात किया जा सकता है या बनाया जा सकता है। इसलिए प्रोटेक्टर के द्वारा उपरोक्त सभी कार्य किए जा सकते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि प्रोटेक्टर बनाने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। तो प्रोटेक्टर बनाने के लिए एक तरीके का प्लास्टिक मटेरियल ही होता है जिसे हम सेलुलॉइड कहते हैं, उसी के द्वारा प्रोटेक्टर बनाया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है सोलेलॉइड। ये एक प्लास्टिक के कैटेगरी का ही मटेरियल होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है सोलह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि इंजीनियरिंग या तकनीकी ड्राइंग में पेंसिल का चुनाव इस आधार पर किया जाता है। पेंसिल का चुनाव जो होता है वो ग्रेड के आधार पर किया जाता है और ये वन एच से लेकर के आपके नाइन एच के ग्रेड में पेंसिल का आता है टाइप, ग्रेड के अनुसार one H, two H, six, three H, six H, four H, five H, ऐसे नाइन तक आएगा। तो इसमें पूछा जा रहा है कि पेंसिल का चुनाव इस आधार पर किया जाता है, किसके आधार पर किया जाता है? तो ऑप्शन जो ए है पेंसिल की लंबाई पे नहीं, बी जो है पेंसिल के व्यास पे नहीं, सी जो है पेंसिल के ग्रेड पे किया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और पेंसिल के अंदर जो होता है वो ग्रेफाइट डाला जाता है और ये ग्रेड जो होता है नाइन टाइप के होंगे और इस ग्रेड में उसी ग्रेफाइट की आधार पर इसके ग्रेड को विभाजित किया गया है। अगला जो क्वेश्चन है, सबसे हाई ग्रेड की पेंसिल कौन सी होती है? अभी ग्रेड के अनुसार हम आपको बताएँ कि वन एच से लेकर के एच नाइन तक होगी, यानी सबसे हाई ग्रेड की हो गई एच नाइन, यानी ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है नाइन एच, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। याद रखिएगा सबसे हाई ग्रेड की यही नाइन एच पेंसिल होती है। अठारह नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें कहा जा रहा है कि ड्राइंग में विभिन्न रेखाएँ खींचने के लिए कई ग्रेड की पेंसिल प्रयोग की जाती है। निर्माण रेखा, इसको ध्यान रखिएगा, निर्माण रेखा खींचने के लिए निम्न ग्रेड उचित होता है। निर्माण लाइन यानी कंस्ट्रक्शन लाइन को खींचने के लिए किस टाइप, किस ग्रेड के पेंसिल का प्रयोग किया जाता है? तो कंस्ट्रक्शन लाइन में जो ग्रेड प्रयोग किया जाता है वो टू एच या थ्री एच प्रयोग आप कर सकते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है टू एच या थ्री एच, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, सबसे सॉफ्ट पेंसिल का ग्रेड कौन होता है? तो सबसे सॉफ्ट जो पेंसिल का ग्रेड है वो एच बी है, एच बी, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगर यहीं पे सबसे हार्ड पेंसिल की पूछता तो नाइन एच हो जाता। अगला जो क्वेश्चन है, इसमें कहा जा रहा है बीस नंबर में कि पेंसिल के लेड की हार्डनेस इस पर निर्भर करती है। हार्डनेस किस पर निर्भर करती है, अर्थात उस पेंसिल की कठोरता किस पे डिपेंड करती है, तो उस पेंसिल के ग्रेफाइट में उपस्थित काओलिन की मात्रा पे, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है काओलिन की मात्रा। ये काओलिन की जो मात्रा होगी वो ग्रेफाइट में होगी, तो उसमें इसकी मात्रा ज़्यादा होगी तो हार्डनेस ज़्यादा होगी, कम होगी तो हार्डनेस कम होगी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने कंप्लीट टेन क्वेश्चन का डिस्कशन किया। आप कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा, आपके सीबीटी एग्जाम में इससे ज़रूर क्वेश्चन मिलेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम इसी तरीके की वीडियो आपके बीच लाते रहेंगे। तो पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।